नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में मैं HP Economic Survey 2020 2020 को डिस्कस करने जा रहा हूँ। इसमें मैं आपका जो सिक्सटीन चैप्टर था इकोनॉमिक सर्वे का, information technology जिसका टाइटल है, उसे डिस्कस करूँगा। इस चैप्टर में से कई क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं कई एग्ज़ाम्स में, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये चैप्टर। तो देखते हैं इसमें क्या क्या है चैप्टर में। सबसे पहला जो इसमें चीज़ निकल के आती है चैप्टर में वो है कि हिमस्वैन क्या है। हिमस्वैन जो है उस, उसकी डायरेक्ट फुल फॉर्म पूछ ली जाती है केवल एग्जाम्स में। हिमस्वैन की फुल फॉर्म है Himachal state wide area network. ठीक है, तो ये हिमाचल प्रदेश स्टेट का एक अपना वाइड एरिया नेटवर्क है। नेक्स्ट इसमें पॉइंट जो है कि ये इसको लॉन्च कब किया गया था। इसको लॉन्च किया गया था फिफ्थ फरवरी 2008 में। तो आप कम से कम ये ईयर याद रखिएगा, 2008 पूछ लिया जाता है कि कब इसको लॉन्च किया गया था, तो ये 2008 में इसको लॉन्च किया गया था फरवरी मंथ में। नेक्स्ट जो इसमें पॉइंट ध्यान रखने वाला है हिमस्वैन के बारे में वो ये है कि हिमाचल प्रदेश जो है वो फर्स्ट स्टेट थी कंट्री में जिसने कि अपना wide area, state wide area network शुरू किया था ई गवर्नेंस शुरू करने के लिए। ये भी इम्पॉर्टेंट पॉइंट है आपका हिमस्वैन के बारे में कि हिमाचल प्रदेश फर्स्ट स्टेट थी कंट्री में जिसने अपना स्टेट वाइड एरिया नेटवर्क शुरू किया था ई गवर्नेंस को शुरू करने के लिए। अगला जो पॉइंट इसमें इम्पॉर्टेंट बनता है वो ये है कि ये शुरू किसने किया था। ये शुरू किया था department of information technology Himachal Pradesh. Department of जो information technology है हिमाचल प्रदेश का, उन्होंने ये हिमस्वैन क्रिएट किया हुआ है। और ये जो हिमस्वैन है कौन से प्लान के तहत इसको शुरू किया गया, ये है national e governance plan. National e governance plan के अंडर ही हिमस्वैन आपका जो है बनाया गया था। इस हिमस्वैन के अंदर एक secure network provide network provide provide किया जाता है स्टेट गवर्नमेंट के सभी डिपार्टमेंट्स को टिल ब्लॉक लेवल। ये भी इंपॉर्टेंट है कि वर्तमान में जो स्थिति है वो ये है कि आपका ब्लॉक लेवल तक ही अभी जो है इस नेटवर्क की कनेक्टिविटी अवेलेबल है। ब्लॉक लेवल से नीचे विलेज लेवल पर ये वर्तमान में कनेक्टिविटी अवेलेबल नहीं है, लेकिन जल्द ही ये विलेज लेवल तक भी पहुंचाने का उद्देश्य है। नेक्स्ट जो इसमें ध्यान रखने वाली बात यह है कि कौन-कौन सी सर्विसेज इसके अंडर जो प्रोवाइड करवाई जा रही हैं, ये प्रोवाइड करवाई जा रही हैं government to government G to G services Himswan में प्रोवाइड करवाई जा रही हैं services, government to citizen services provide करवाई जा रही हैं और गवर्नमेंट टू बिजनेस सर्विसेज। और इस समय वर्तमान में जो है दो हज़ार एक सौ सतारह गवर्नमेंट ऑफिसेज हैं जो स्टेट में, उनको कनेक्ट किया गया है हिमस्वैन नेटवर्क के अं-, अंतर, अंदर। ठीक है जी, तो ये आप याद रखिएगा कि कितने ऑफिसेज हैं। अगर हम स्ट्रक्चर इसका देखें, आर्किटेक्चर देखें, तो ये आप देख सकते हैं कि स्टेट हेडक्वार्टर जो हमारा है, ठीक है, ये अलग अलग डायरेक्टली कुछ चीज़ों के साथ जुड़ा हुआ है, कुछ यूनिवर्सिटी के साथ, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स के साथ। तो सारे जितने भी डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हैं वो जुड़े हुए हैं स्टेट हेडक्वार्टर के साथ, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर जो आगे है वो आगे कोई तहसील ऑफिस से जुड़ा है, ठीक है जी, कोई अलग अलग ऑफिस से, कोई ग्रामीण बैंक से जुड़ा है। तो ये आप देख सकते हैं किस तरह से ये जुड़े हुए हैं। और नेक्स्ट लेवल पर जो अभी बात ये है विलेज लेवल पर, नेक्स्ट जो है विलेज लेवल पर इसको प्रोवाइड करवाया जाएगा हिमस्वैन को, जो कि वर्तमान में ये ये वाले लेवल पर अभी अवेलेबल नहीं है हिमस्वैन। नेक्स्ट जो है हिमस्वैन की फंडिंग इसके सृजन के पहले छः वर्ष तक किसके द्वारा की गई थी, ठीक है, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है कि जब हिमस्वैन का सृजन किया गया था तो उसके छः वर्ष तक, यानी 2008 में जब इसका सृजन हुआ था तो वहाँ से छः साल तक इसकी फंडिंग हुई थी, मतलब 2014 तक इसकी फंडिंग की थी भारत सरकार ने। भारत सरकार का जो electronics and information technology ministry है उन्होंने इस हिमस्वैन प्रोजेक्ट की फंडिंग की थी पूरी तरह से। वर्तमान में हिमस्वैन द्वारा कौन सी तकनीक का इस्तेमाल किया जा रहा है, कौन सी तकनीक पर आधारित है, तो ये है मल्टी प्रोटोकॉल लेवल स्विचिंग, बहुत सारे प्रोटोकॉल्स यूज़ होते हैं इसमें, और VPN over broadband, virtual private network है ये ओवर ब्रॉडबैंड, ठीक है जी। और अभी तक जो ये था ये पूरा वायर्ड था अभी तक जो नेटवर्क आपका था हिमस्वैन का, लेकिन अभी आने वाले टाइम में जो है और वर्तमान में भी उनकी कि ये जो डोंगल के साथ भी अवेलेबिलिटी हो गई है। और प्राइवेट जो कंपनीज़ है, पहले सिर्फ आपका ये ब्रॉडबैंड पर ही चल रहा था, बीएसएनएल पर चल रहा था, और अब जो है प्राइवेट जो कंपनीज़ हैं उनके द्वारा भी जो है आपका हिमस्वैन का कनेक्टिविटी प्रोवाइड करवाई जानी शुरू कर दी गई है। नेक्स्ट जो है Himachal Pradesh state data centre कहाँ पर है? ये स्टेट डाटा सेंटर और हिमस्वैन आपस में इंटरकनेक्टेड है पूरी तरह से, ठीक है। स्टेट डाटा सेंटर है जहाँ पर पूरा डाटा जो भी आपका कलेक्ट किया जा रहा है वो कहाँ रखा जा रहा है, वो महली में है स्टेट डाटा सेंटर, और एक इमरजेंसी बैकअप है वो दिल्ली में इसका एक तैयार किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिमाचल प्रदेश का जो स्टेट डाटा सेंटर है उसकी फंडिंग की है भारत सरकार का जो इलेक्ट्रॉनिक्स तथा information technology मिनिस्ट्री है जिसने हिमस्वैन की फंडिंग की है, और एचपी गवर्नमेंट ने। तो इन्होंने किस रेशो में इसकी फंडिंग की है, तो इसमें 80-20 की फंडिंग में, 80-20 की रेशो में फंडिंग की गई है, बल्कि 80% फंडिंग जो है वो भारत भारत सरकार के electronics and information technology ministry ने की है, और बाकी 20% जो शेयर रहा है वो राज्य सरकार का रहा है।
जो स्टेट डाटा सेंटर की शुरुआत कब की गई है तो ये 2016 में हुआ है हिमस्वैन के आठ साल के बाद। ठीक है जी तो ये मई 26 मई 2016 को शुरू किया गया है। स्टेट डाटा सेंटर के द्वारा कौन सी सिक्योरिटी स्टैंडर्ड इस्तेमाल किया जा रहा है? ठीक है, सिक्योरिटी स्टैंडर्ड इस्तेमाल जो स्टेट डाटा के स्टेट डाटा सेंटर द्वारा किया जा रहा है वो है आईएसओ सत्ताईस हज़ार एक और आईएसओ बीस हज़ार और सर्टिन। ठीक है जी, ये भी आप इनके सिक्योरिटी स्टैंडर्ड, सेफ्टी स्टैंडर्ड्स जो यूज़ कर किए जा रहे हैं डाटा सेंटर में, ताकि जो भी डाटा वहाँ पर कलेक्ट होता है वो सेफ़ रहे, किसी तरह की ब्रीच ना हो, किसी तरह की हैकिंग वगैरह ना हो। तो नेक्स्ट जो इसमें है कि आर सी एम एस की फुल फॉर्म क्या है? आर सी एम एस की क्या चीज़ है? एक सिस्टम है, एक प्रणाली है। तो ये है revenue court case monitoring system. तो ये रेवेन्यू कोर्ट से रिलेटेड है आर सी एम एस। जितने भी आपके रेवेन्यू कोर्ट के केसेस हैं उनका मॉनिटरिंग सिस्टम है। ठीक है, ये भी डेवलप किसने किया है? डिपार्टमेंट ऑफ information technology जो है उन्होंने ये डेवलप किया है। ठीक है, और इसमें जो रेवेन्यू कोर्ट्स हैं वो कौन कौन सी हैं? डिवीज़न लेवल की कोर्ट है, डिस्ट्रिक्ट लेवल की, S D M, S D M office level की रेवेन्यू कोर्ट है और तहसील लेवल तक ये हमें अवेलेबल हैं ये जो R C M S system वर्तमान में। ठीक है, इस सिस्टम का जो क्या उद्देश्य है, इस सिस्टम का उद्देश्य है कि ये कैप्चर करता है रूटीन प्रोसीडिंग्स जो भी रेवेन्यू कोर्ट्स की होंगी उन्हें, उनके एंट्री ऑर्डर्स और जजमेंट्स, ताकि लोग देख भी सकें, ऑनलाइन ही चीज़ें देख सकें, सारी चीज़ें इजीली अवेलेबल हो जाएं। नेक्स्ट जो इसमें इम्पॉर्टेंट है कि अभी तक 282 रेवेन्यू कोर्ट्स जो हैं वो R C M S software के साथ जुड़ चुकी हैं। और ये आप याद रखिए कि किस लेवल तक, डिवीज़न, डिवीज़न लेवल से लेकर तहसील लेवल तक चार लेवल पर ये जो है revenue case monitoring system available है, काम कर रहा है। Revenue court case monitoring system को कौन सा पुरस्कार दिया गया था 2014 में? ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। 2014 में सी एस I निहिलेंट अवार्ड जो है revenue court case monitoring system को दिया गया। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता था कई बार, अभी भी कभी पूछा जा सकता है, लेकिन अब इतना इंपॉर्टेंट नहीं रहा है। नेक्स्ट जो है आपका, वर्तमान में राज्य सरकार द्वारा चलाए जा रहे एल एम एस सिस्टम का क्या उद्देश्य है? एक एल एम एस सिस्टम है, लिटिगेशन मॉनिटरिंग सिस्टम। ठीक है, लिटिगेशन मॉनिटरिंग सिस्टम है, सभी सरकारी विभागों में चलाया जा रहा है। इसका सिंपली सिंपल मीनिंग है जो कि जितनी भी लिटिगेशंस हैं उनकी मॉनिटरिंग की जा सके, ताकि जो भी हेड होगा डिपार्टमेंट का उनको पता रहे कि क्या स्टेटस है अभी उनके केस का, जो भी लिटिगेशन हुई है उनके खिलाफ या जिस किस लिटिगेशन में डिपार्टमेंट इन्वॉल्व है। नेक्स्ट जो इसमें क्वेश्चन है वो है कि हिमाचल प्रदेश में आधार योजना कब शुरू हुई थी? आधार योजना कब शुरू हुई थी? ये दिसंबर 2010 में शुरू हुई थी और अभी तक जो है अठहत्तर लाख इकतालीस हज़ार जो है आधार कार्ड बन चुके हैं, यूनिक आईडीज़ जो है वो जनरेट हो चुकी हैं। इस तरह से अगर आप देखेंगे तो एक सौ छः परसेंट, एक सौ छः पॉइंट एक नौ परसेंट जो है वो यूनिक आईडीज़ आधार कार्ड बनाए जा चुके हैं, यानी कि सौ परसेंट से भी ज़्यादा। ये इसलिए है क्योंकि उन लोगों के भी आधार कार्ड हिमाचल में बना दिए गए हैं जो कि हिमाचल की पॉपुलेशन नहीं है, जो भी माइग्रेंट थे, लेबरर थे, उनके भी आधार कार्ड हिमाचल में बना दिए गए हैं। जो आधार कार्ड की सीडिंग है, जो कनेक्टिविटी आधार कार्ड की लिंकेज है, वो अगर आप ज़रूर थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि जो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन डाटाबेस है उसमें 98.4 परसेंट तक सीडिंग हो गई है, आधार कार्ड की लिंकिंग हो गई है। सबसे ज़्यादा आप यहाँ पर सिंपली ये ध्यान रखिएगा कि सबसे ज़्यादा जो है वो एजुकेशन एजुकेशन जो है आपका, एजुकेशन में 99.99 परसेंट जो है आधार कार्ड की सीडिंग हो चुकी है। तो ये आप थोड़ा सा ध्यान रख सकते हैं कि इसमें कितने परसेंटेज है। नेक्स्ट जो है आपका ई ऑफिस, ई ऑफिस से संबंधित है क्वेश्चंस। ई ऑफिस, ई ऑफिस में है कि इसका एम क्या है ई ऑफिस का। इस ई ऑफिस का एम है कि जो फाइल मूवमेंट है उस वो उसमें वो ऑटोमेशन हो जाए, ऑटोमेटिकली फाइल मूवमेंट हो सके गवर्नमेंट ऑफिसेज में। ठीक है, ऐसे नहीं है जो फिजिकल फाइल है वो पड़ी रहती है एक ही ऑफिस में कई कई दिन या दबा दी जाती है। तो ई फाइल का, ई ऑफिस का मकसद यही है कि जो फाइल है वो ऑटोमेटिकली मूव कर जाए, कोई उसको छुपा ना सके। ठीक है जी, ताकि काम, इससे क्या होगा, इससे काम ज़्यादा एफिशिएंट हो जाएगा, इफेक्टिव हो जाएगा और ट्रांसपेरेंसी भी आ जाएगी। कोई फाइल रुकी है कहीं पर, क्यों रुकी है, तो ये सारे चाहे इंटर गवर्नमेंट लेवल पर है, इंट्रा गवर्नमेंट लेवल पर है, कहीं कोई किसी भी तरह की ट्रांजैक्शन है, ई ऑफिस से ट्रांसपेरेंसी भी आएगी। ठीक है, यहाँ पर इंपॉर्टेंट है कि नंबर ऑफ डिपार्टमेंट जो मैप कर दिए गए हैं ई ऑफिस में वो कितने हैं अभी, वो है फोर्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स डिपार्टमेंट्स में अभी ई ऑफिस शुरू हो चुका है, ऐसा क्लेम किया जा रहा है। हालांकि पूरी तरह से ई ऑफिस बहुत सारे डिपार्टमेंट्स में शुरू नहीं भी हुआ है। अब जो ई ऑफिस का काम है, ठीक है जी, ये जो ई ऑफिस अभी यूज़र्स जो हैं, यूज़र कितने मैप हो गए हैं वो है एक हज़ार आठ सौ सैंतीस। ठीक है जी, एक हज़ार आठ सौ सैंतीस यूज़र जो हैं वो अलग अलग फोर्टी सिक्स डिपार्टमेंट में ई ऑफिस को यूज़ कर रहे हैं। और जो बारह हज़ार चार सौ तेईस फाइल जो हैं वो क्रिएट की गई हैं ई ऑफिस में। फाइल्स मतलब कि इतना फाइल का नंबर नहीं है, ये होता है हर डिपार्टमेंट में एक हेड होता है, कुछ ना कुछ फाइल का हेड होता है, वो इतने हेड्स हर डिपार्टमेंट के अगर कुल मिलाकर बात करें हिमाचल प्रदेश में बारह हज़ार के आसपास जो है वो जनरेट हो चुके हैं। अब नेक्स्ट जो बड़ा इंपॉर्टेंट है ई गवर्नेंस की दिशा में वो है ई डिस्ट्रिक्ट। ठीक है, ई डिस्ट्रिक्ट एक मिशन मोड प्रोजेक्ट है। ये ई असल में नेशनल ई गवर्नेंस में बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं, उनमें से जो उन प्रोजेक्ट्स को मिशन मोड प्रोजेक्ट कहा जाता है, उनमें से एक ई डिस्ट्रिक्ट प्रोजेक्ट भी है, मिशन मोड प्रोजेक्ट है, जो कि इसका एम है कि सिटीजन्स को इंटीग्रेटेड सिटीजन सेंट्रिक सर्विसेज, ठीक है जी, जो सिटीजन सेंट्रिक सर्विसेज होती हैं, आप जैसे किसी सिटीज़न ने कोई अपना सर्टिफिकेट बनवाना है, इनकम सर्टिफिकेट बनवाना है या कोई भी सर्विस लेनी है जो कि सिटीज़न सेंट्रिक है, तो वो जो है उनको प्रोवाइड करवाई जा सके इजीली, ठीक है जी। उनको इंटीग्रेटेड वो और सीमलेस डिलीवरी हो सिटीजन्स को उन सर्विसेज की डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा लगातार बिना रुके वो सर्विसेज मिलें। और ये तब मिलेंगी जब क्या है ऑटोमेशन हो जाएगी काम में, वर्क फ्लो में, ठीक है, बैक एंड पर सारा जो है कंप्यूटराइज हो जाएगा डाटा, डाटा डिजिटाइजेशन हो जाएगी, तभी जो है डिजिटाइज्ड होगा तो कहीं से भी वो चीज़ें एक्सेस हो सकती हैं, ठीक है, ऑटोमेटिकली रिपोर्ट्स जनरेट हो सकती हैं। तो ये ई डिस्ट्रिक्ट का है। तो इसमें अभी जो है 62 ई सर्विसेज जो हैं ई डिस्ट्रिक्ट में लॉन्च हो चुकी हैं, ठीक है जी, अंडर ई डिस्ट्रिक्ट लॉन्च की जा चुकी हैं 62 सर्विसेज, ये याद रखिए। कई बार सर्विसेज भी पूछी गई हैं कि कितनी सर्विसेज अभी लॉन्च की गई हैं, तो ये 12 ज़िलों में अभी टोटल 62 सर्विसेज क्लेम की जा रही हैं, लेकिन अगर आप प्रैक्टिकली देखेंगे तो बहुत सारी दिक्कतें हैं अभी भी ई सर्विसेज में, ग्राउंड लेवल पर बहुत टाइम लग रहा है कुछ सर्विसेज में। तो यहाँ पर एक और बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है ई सर्विसेज को लेकर कि M S Terasys technologies limited है जो, वो सिस्टम इंटीग्रेटर का काम कर रही है ई सर्विसेज को लेकर पूरे स्टेट में। तो ये बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, M S Terasys technology limited, ठीक है। ये आपका एक आध नंबर का क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सिस्टम इंटीग्रेटर कौन है ई सर्विसेज का पूरी स्टेट में। तो इनका भी टेंडर होता रहता है, ये भी चेंज होते रहते हैं, लेकिन वर्तमान में जो है जो आपका इकोनॉमिक सर्वे है 2020 का, उसमें इनका नाम बताया गया कि M S Terasys technology limited है। सिस्टम इंटीग्रेटर वो होता है जो अलग अलग चीज़ें कहीं से सॉफ्टवेयर ले लेते हैं, कहीं से हार्डवेयर ले लेते हैं, ठीक है, जो भी इस तरह की रिक्वायरमेंट है वो सर्विस पूरी तरह से सुचारू रूप से चलाने के लिए उसे एक जगह इंटीग्रेट कर देते हैं, तो उन्हें बोलते हैं सिस्टम इंटीग्रेटर, ठीक है। एडिशनल 50 जो है जी टू सी सर्विसेज और जो 62 सर्विसेज तो ऑलरेडी है ही हैं, उसके अलावा 50 और सर्विसेज बहुत सा अलग अलग डिपार्टमेंट्स में जो है वो काम दिया गया है सिस्टम इंटीग्रेटर को उन्हें डेवलप करने का कि वो सर्विसेज भी जल्दी प्रोवाइड करवाई जाएं सिटीजन्स को। नेक्स्ट जो आपका इकोनॉमिक सर्वे में इस चैप्टर में है वो है डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र स्कीम, ठीक है। डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र स्कीम में एक आपका क्वेश्चन है कि सब जो है हिमाचल प्रदेश वो कितनवा राज्य था पूरे देश में, तो ये फर्स्ट पहला राज्य था जिसने डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र शुरू किया था। डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र जो है ये एक प्रोग्राम है जिसमें कि सब्सिडीज जो है वो डायरेक्टली ट्रांसफ़र दे कर दी जाती हैं बेनिफिशरीज़ को। तो इसमें क्या है, प्राइमरी एम इसका क्या है, ये क्यों है, ताकि ट्रांसपेरेंसी हो सके और जो प्रिविलेजेस जो भी लीकेजेस होती हैं आपकी जितनी भी सब्सिडीज़ होती है उसमें बहुत बार देखा गया कि लीकेजेस होती हैं, तो उस तरह की वो लीकेजेस ना रहें, बेनिफिशरी तक पूरी तरह उसे जो है उसका अमाउंट बेनिफिट मिले, ठीक है। इस तरह से जो है डीबीटी शुरू किया, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र शुरू किया गया हिमाचल में। नेक्स्ट जो है मुख्यमंत्री सेवा संकल्प हेल्पलाइन शुरू की गई है डबल वन डबल ज़ीरो, ठीक है, ये एक बहुत ही एम्बिशियस स्कीम है। इसमें क्या है कि एफर्ट किया गया है कि सिटीज़न तक जो है वो डायरेक्टली प्रोएक्टिवली पहुंचा जाए सरकार के द्वारा और जो सिटीजन्स हैं वो डायरेक्टली अप्रोच कर सकें सरकार को, ठीक है जी। तो इसमें क्या है, कॉल सेंटर्स है, सिटीज़न कॉल सेंटर है अलग अलग, वहाँ पर वो अप्रोच कर सकते हैं, ठीक है। और ये पर्पस क्या है, ग्रीवेंस रजिस्ट्रेशन, ग्रीवेंस रजिस्टर करवा सकते हैं, ठीक है, अपनी जो भी है सुजेशंस एंड डिमांड सिटीजन्स की सरकार तक पहुँच सकती हैं, ठीक है। इंफॉर्मेशन जो भी है गवर्नमेंट रिलेटेड स्कीम्स हैं, गवर्नमेंट रिलेटेड स्कीम की जो भी इंफॉर्मेशन है वो सिटीजन तक पहुँच सकती है आसानी से, ठीक है। तो इसमें क्या है, कंप्लेनेंट कहीं से भी बैठकर स्टेट में जो है वो आपका कंप्लेनेंट कहीं पर भी बैठ के कंप्लेंट कर सकता है, ठीक है जी। कंप्लेनेंट चाहे तो कहीं भी बैठ के double one double zero toll free number है, यहाँ पर बैठ के कहीं पर भी राज्य में कंप्लेंट कर सकता है कोई भी, ठीक है जी। और जो वो रजिस्टर्ड हो जाता है उनका ऑनलाइन पोर्टल पर वो कभी भी मॉनिटर कर सकते हैं, अपनी कंप्लेंट को देख सकते हैं, ठीक है, ट्रैक कर सकते हैं जब तक कि रेजोल्यूशन ना हो जाए कंप्लेंट का। और इसमें सबसे खास बात है कि कंप्लेंट तभी क्लोज होगी जब कि कंप्लेनेंट बोल दे कि वो सेटिस्फाइड है, वो कंफर्मेशन दे कि वो सेटिस्फाइड है कंप्लेनेंट, ठीक है, तभी वो कंप्लेंट क्लोज होती है, अदरवाइज इसमें कंप्लेंट भी क्लोज नहीं होती है। और यहाँ पर ये भी आप ध्यान रखें कि ये थर्टी फर्स्ट टू थाउजेंड नाइनटीन को ये जो है शुरू की गई थी मुख्यमंत्री सेवा संकल्प जो है, ये डबल वन डबल ज़ीरो ये स्कीम शुरू की गई है कब, दिसंबर 2019 में, और सेवनटीन सेवेंटी फोर डिपार्टमेंट्स इसमें मैप किए गए हैं, ठीक है, सीएम सेवा संकल्प हेल्पलाइन में। नेक्स्ट है डीजी लॉकर। डीजी लॉकर जो है ये काफ़ी पुराना हो गया है। डीजी लॉकर, डीजी लॉकर एक क्लाउड बेस्ड सिस्टम है, यानी एक जगह सेंट्रलाइज्ड आपका डाटा रहेगा, ठीक है जी। तो इसमें क्या है, डॉक्यूमेंट्स और सर्टिफिकेट इशू किए जाते हैं डिजिटली, ठीक है, डिजी लॉकर में। डिजी लॉकर में आप सर्टिफिकेट्स वगैरह अपन रख सकते हैं और वो जो है वेरीफाई होंगे ऑनलाइन ही और वो वैलिड वैलिड होंगे। इसके लिए information technology एक्ट में भी अमेंडमेंट की गई है, नोटिफिकेशंस की गई हैं अलग अलग, लेकिन फिर भी बहुत सारे डिपार्टमेंट्स में अभी भी इन चीज़ों को एक्सेप्ट नहीं किया जा रहा है। खास करके अगर आप देखेंगे पुलिस डिपार्टमेंट में बहुत सारी चीज़ें अभी भी बहुत लोग नहीं मानते हैं। जैसे कि आपका अगर बात की जाए, आपका लाइसेंस है, ठीक है जी, आपकी आरसी है, वो डिजी लॉकर में वैलिड होनी चाहिए। और इसमें जो है वो 11 डिपार्टमेंट बताए गए हैं कि 11 डिपार्टमेंट जो है वहाँ पर इम्प्लीमेंट किया डिजी लॉकर को। जो एग्जांपल बताए गए हैं कुछ, department of food, civil supply and consumer affairs, ठीक है जी, Himachal Pradesh staff selection commission है, तो इस तरह से ये कुछ बताए गए हैं आयुर्वेदा पंचायती राज में। नेक्स्ट जो है भारत नेट, ये भी काफ़ी पुरानी स्कीम हो चुकी है वैसे तो, तो इसका जो एम है वो है ब्रॉडबैंड सर्विसेज प्रोवाइड करवाना ग्राम पंचायत्स में, ठीक है जी, रूरल एरियाज़ में स्पेशली।
और जो ये है वर्ल्ड्स लार्जेस्ट कनेक्टिविटी स्कीम है, ठीक है, दुनिया की सबसे बड़ी रूरल कनेक्टिविटी स्कीम है। इसमें ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क से जोड़े जाएंगी सारी गांव की पंचायतें। और यहाँ पर जो बड़ा इंपॉर्टेंट है वो है कि 207 ग्राम पंचायतें हैं जो कि अभी इसमें जोड़ी जा चुकी हैं, और इसमें छः ब्लॉक्स हैं, हमीरपुर, मंडी और सोलन के, ठीक है। तीन डिस्ट्रिक्ट ये आप ज़रूर याद रखिएगा, सिर्फ तीन डिस्ट्रिक्ट्स की 207 पंचायतें अभी भारत नेट में कनेक्टिविटी जिनको ब्रॉडबैंड की प्रोवाइड की गई है वो तीन डिस्ट्रिक्ट्स में की गई हैं, और ये भी छः ब्लॉक हैं तीन डिस्ट्रिक्ट्स में। पहली डिस्ट्रिक्ट का नाम याद रखिए हमीरपुर, मंडी और सोलन। हमीरपुर में नदौन, सुजानपुर टिहरा, सुजानपुर टिहरा, बिझड़ी, बमसन, ठीक है जी, चार आपके ये ब्लॉक हो गए। मंडी में सिराज और सोलन में नालागढ़। तो इस तरह से छः ब्लॉक जो आपके ये बनते हैं इन तीन डिस्ट्रिक्ट्स में, ये आप ज़रूर याद रखिएगा कि यहाँ पर जो है हाई स्पीड इंटरनेट ब्रॉडबैंड जो है Bharat net phase one project में ये स्कीम प्रोवाइड करवाई जा रही है। और इसके बाद जो है कि 170 ग्राम पंचायत जो हैं वहाँ पर वाईफाई कनेक्टिविटी प्रोवाइड की गई है वाईफाई चौपाल प्रोजेक्ट में, ठीक है जी। वाईफाई चौपाल प्रोजेक्ट है और भारत नेट, ये तो इन दोनों में ये देख याद रखिएगा कितनी ग्राम पंचायतों में अभी तक किया गया है। उसके अलावा भी कुछ रिमोट पंचायत हैं, ठीक है जी, रिमोट्स पंचायतें हैं 157, वहाँ पर V sat very small aperture, ठीक है जी, वेरी स्मॉल एपर्चर जो आपका है उसमें उसके थ्रू जो सैटेलाइट के थ्रू आपकी कनेक्टिविटी वहाँ पर प्रोवाइड की गई है, क्योंकि वहाँ पर कोई भी टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर है नहीं है, टीएसपी नहीं है, इसलिए वो आपका थ्रू सैटेलाइट वहाँ पर 153 पंचायत में कनेक्टिविटी प्रोवाइड करवाई गई है। जो अब इसके अलावा एम एस रिलायंस है, रिलायंस जियो है, रिलायंस जियो से सरकार ने टाई अप किया है कि वो जो है लाहौल स्पीति जैसी जो हमारी डिस्ट्रिक्ट्स हैं, ठीक है जी, काफ़ी कट ऑफ एरिया है वहाँ पर, तो वहाँ पर ये कनेक्टिविटी प्रोवाइड करवाएंगे, जिसके लिए प्लान किए गए हैं 42 B T S based transceiver station stations, यानी कि जो आपके टावर होते हैं वो 42 प्लान किए हैं रिलायंस जियो ने लाहौल स्पीति के लिए। तो कुछ उसमें से लगा भी दी लगा भी दिए हैं ग्यारह बारह के आसपास, तो वहाँ अब Reliance Jio connectivity high speed connectivity provide करवा देगा। नेक्स्ट है माई जी ओ वी। माई जी ओ वी क्या है, ठीक है जी, स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च की है सिटीज़न सिटीज़न एक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है माई जी ओ वी, ठीक है जी। तो ये है, ये कब लॉन्च किया था, 6 जनवरी 2020 को। ये डेट आप याद रखिएगा कि 6 जनवरी इसी साल ये माई जी ओ वी हिमाचल शुरू किया गया है, ठीक है जी। ये एक इनिशिएटिव प्लेटफॉर्म है जहाँ की पार्टनरशिप सुनिश्चित की जा सकती है सिटीज़न और गवर्नमेंट के बीच में टेक्नोलॉजी की मदद से। ठीक है जी, इसमें क्या है, assist assist people of the state state to communicate their views, suggestion and feedback. ठीक है, तो जो है ये असिस्ट करेगा स्टेट के लोगों को कि वो कम्युनिकेट कर सके सरकारों को अपने व्यूज़। ठीक है जी, न्यू न्यू इनिशिएटिव्स हैं डिपार्टमेंट ऑफ आईटी जो है नए नए आईटी टूल्स यूज़ कर रही हैं। तो एक ये टर्म्स यूज़ की जा रही है काफ़ी टाइम से, स्मार्ट। तो स्मार्ट का आप याद रखिएगा, simple, moral, accountable, responsible and transparent government. ठीक है, ये अलग अलग IT government, department of IT के द्वारा अलग अलग टूल्स यूज़ किए जा रहे हैं स्मार्ट गवर्नमेंट के लिए। तो स्मार्ट की फुल फॉर्म आप याद रखिएगा, ये आप, आप किसी डिस्क्रिप्टिव एग्जाम में भी लिख सकते हैं, simple, moral, accountable, responsive and transparent government. जो स्टेट गवर्नमेंट है इन्होंने हाईटेक हैबिटेट्स भी कुछ जगहों पर हाईटेक हैबिटेट्स इस्टेब्लिश किए हैं, शिमला, सोलन, हमीरपुर, बद्दी, परवाणु, कुल्लू, मंडी एंड धर्मशाला में। तो हाईटेक हैबिटेट्स तो इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन एक सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क ज़रूर इस्टेब्लिश किया जा रहा है और high speed data connectivity facility Shimla में। ये थोड़ा सा इम्पोर्टेंट होता है अगर software technology park fully developed होता है यहाँ पर। तो ये थे आपका कुछ क्वेश्चंस, इसमें से कुछ पुराने इकोनॉमिक सर्वे से कुछ क्वेश्चंस हैं, जैसे कि ई ई पेशी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग किस कंपनी के द्वारा चलाया जा रहा है हिमाचल में, तो वो है एम एस भारती एयरटेल के द्वारा। ठीक है जी, नेक्स्ट जो है आपका कि हिमाचल प्रदेश में लागू की गई ई प्रोक्योरमेंट योजना के तहत क्या काम किया जा रहा है। ई प्रोक्योरमेंट योजना है, इसमें प्रोक्योरमेंट और टेंडरिंग दोनों काम किए जा रहे हैं, टेंडरिंग भी की जाती है और प्रोक्योरमेंट भी। और जो ई प्रोक्योरमेंट योजना है ये वर्ल्ड बैंक की सहायता से चलाई जा रही है। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे आपका HP Economic Survey 2020 से। ठीक है, इसमें जो चैप्टर 16 है, चैप्टर 16 को मैंने डिस्कस किया है जिसका टाइटल है information technology. बाकी चैप्टर्स को भी मैं बारी बारी से डिस्कस करूंगा इसी तरह से। तो अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी तो आप इसको लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आपको इस वाले वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप बता दीजिएगा कमेंट बॉक्स में, तो मैं आपको वो प्रोवाइड करवा दूंगा, लिंक उसका प्रोवाइड करवा दूंगा। धन्यवाद।